vah khelata raha tha. इस सेंटेंस की इंग्लिश जानेंगे आज के इस वीडियो में। तो चलिए हम इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। दोस्तों, जिस भी हिंदी सेंटेंस के अंत में क्रिया के साथ ता रहा था करके रहे, जैसे इसमें क्रिया है खेलना यानी khelata raha tha है, तो वो pastperfectcontinuoustense का सेंटेंस होता है। इस तरह के वाक्यों को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का नियम है, पहले सब्जेक्ट लिखते हैं, इस वाक्य में सब्जेक्ट है वह, तो वह के इंग्लिश यहाँ पे ही लिखेंगे। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब लिखना है यानी हैड बीन, उसके बाद वर्ब के साथ आईएनजी। इसमें वर्ब है khelata raha tha यानी खेलना, और खेलना को इंग्लिश में कहते हैं प्ले, तो प्ले के साथ आईएनजी जोड़ने पर हो जाता है playing. He had been playing, vah khelata raha tha. इस सेंटेंस की इंग्लिश होती है he had been playing, he had been playing. दोस्तों, इसी तरह से hinditoenglishtranslation सीखते रहने के लिए यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।